अगर इस साल आप एक डेजर्ट कूलर लेने की सोच रहे हैं और आप कंफ्यूज है कि हमें अपने रूम के अकॉर्डिंग कितने वाटर टैंक कैपेसिटी वाला कूलर लेना चाहिए, कौन से ब्रांड का कूलर लेना चाहिए जो आपके पूरे रूम में अच्छी कूलिंग प्रोवाइड कराए, और आपके रूम के अकॉर्डिंग कितने फीट air throw वाला कूलर लेना चाहिए, तो इस वीडियो में मैं आपका सारा कन्फ्यूज़न भी क्लियर करने वाला हूं और 5 best of best desert cooler का रिव्यू भी करने जा रहा हूं, जो लॉन्ग लास्टिंग, अच्छी बिल्ड क्वालिटी, अच्छी air throw और अच्छी कूलिंग प्रोवाइड कराता है। और हमेशा की तरह सभी कूलर का लोवेस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिसे आप बाद में चेकआउट कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले जानते हैं कि हमें अपने रूम के अकॉर्डिंग कितने लीटर टैंक वाला एयर कूलर लेना चाहिए। उसके लिए आप इस वीडियो को पॉज करके ये चार्ट देख सकते हैं और अपने रूम के अकॉर्डिंग कैपेसिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। दूसरा, आपको ध्यान में रखना है कि कोई भी एयर कूलर लेने से पहले उसकी मार्केटिंग गिमिक से बचना है। मतलब कंपनी अपने प्रोडक्ट के फीचर्स को बहुत बढ़ा चढ़ा कर बताता है। फॉर एग्जांपल, काफ़ी सारी कंपनी क्लेम करती है कि हमारा जो कूलर है उसका air throw 60 से 80 फीट की दूरी तक जाता है, जबकि किसी भी अच्छी कूलर का air throw 25 से 35 फीट की दूरी तक ही जाता है। इसी का दूसरा एग्जांपल आप देखो तो बहुत सारी कंपनी अपने डिस्क्रिप्शन में मेंशन करके रखती है कि हमारा एयर कूलर का नॉइज़ लेवल 25 dB, 35 dB, 40 dB होता है, जबकि किसी भी एयर कूलर का नॉइज़ लेवल इतना कम होता ही नहीं है। कम से कम नॉइज़ लेवल आपको 60 से 70 डिसिबल्स के आसपास होता है, जितना एक वॉशिंग मशीन का होता है। और कुछ छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखना है कूलर लेने से पहले, जैसे कि कूलर में जो पैड लगा होता है वो हनीकॉम्ब पैड होना चाहिए, ना कि वुडवुल पैड, ताकि पैड जल्दी ख़राब ना हो और इसे बार बार चेंज करने की ज़रूरत ना पड़े। और कूलर में 1 ईयर की वारंटी ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि कूलर में जितना ज़्यादा वारंटी होगा समझो उसका बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस उतना अच्छा होगा। लास्टली और मोस्ट इम्पॉर्टेंट, आपको उन ब्रांड्स का कूलर लेना है जिसका आफ्टर सेल सर्विस आपके सिटी में अवेलेबल हो। ओके, सो इन्हीं सभी बातों को ध्यान में रखकर मैं 5 best of best air cooler का रिव्यू करने जा रहा हूं। बट उससे पहले आपको वीडियो यहां तक थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। ओके, सो मेरे लिस्ट में नंबर 5 पर आता है Symphony Sumo desert air cooler. इस कूलर का डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, जो कि ABS plastic material का बना है, जो कि काफ़ी स्टडी होता है। इसमें 190 वाट का मोटर लगा है, जिसका air throw 20 से 25 फीट की दूरी तक जाता है, जो सूटेबल है 170 से 250 स्क्वायर फीट वाले रूम के लिए। कूलर के अपर साइड दो नोब मिलता है, जिससे स्पीड, स्विंग और वाटर पंप कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें IPO technology मिलता है, मतलब जो तीनों साइड हनीकॉम्ब पैड लगा है उसके ऊपर कुछ फिल्टर्स लगे होते हैं जो बाहर से आने वाले पॉल्यूटेड एयर को क्लीन करके आप तक पहुंचाता है। बट ये इतना भी इफेक्टिव नहीं होता है जितना कंपनी बढ़ा चढ़ा कर इसे एक्सप्लेन करती है। ये कूलर SMPS feature के साथ आता है, मतलब कूलर वोल्टेज फ्लैक्चुएशन के टाइम ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है, जिससे मोटर का ख़राब होने का डर नहीं रहता, which is good feature. ये कूलर इन्वर्टर कंपैटिबल है, मतलब इस कूलर को आप इन्वर्टर से भी चला सकते हैं और साथ ही इसमें वाटर लेवल इंडिकेटर भी दिया है, जिससे आपको पता चलता रहेगा कि कूलर में कितना पानी बचा है अभी। इसमें कास्टर व्हील्स भी अटैच मिलेगा ताकि इसे एक जगह से दूसरी जगह ईजिली ले जा सके और साथ ही आइस चैम्बर भी मिल जाता है ताकि और भी अच्छी कूलिंग इफेक्ट मिल पाए। ये मॉडल 75 और 115 लीटर कैपेसिटी के साथ अवेलेबल है और दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस है वो भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। सिम्फनी इस मॉडल पे 1 साल की वारंटी देती है और इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो इसका डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी अच्छा है, अच्छा air throw भी है इसका, IPO technology के साथ आता है, बट इसमें ऑटो वाटर फिलिंग फीचर नहीं मिलता और थोड़ा कॉस्टली भी है। बट ये आपके लिए ज़्यादा बड़ा कॉन्स नहीं है, तो आप इसे बाय कर सकते हैं, जिसका सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप इसका ऑफर प्राइस भी जान सकते हैं और इसे परचेज भी कर सकते हैं। ओके, सो मेरे लिस्ट में नंबर 4 पर आता है हेवेल्स का सीलिया desert air cooler. अगर आपको कम नॉइज़ वाला एक एयर कूलर लेना है तो हेवेल्स का ये मॉडल सूटेबल रहेगा आपके रूम के लिए। तो सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो ये भी ABS plastic material का बना है और इस कूलर में 185 वाट का मोटर लगा है और इसका air throw 20 से 25 फीट की दूरी तक जाता है, जो सूटेबल है 160 से 250 स्क्वायर फीट वाले रूम के लिए। कूलर के अपर साइड 3 नॉब मिलता है, जिससे स्विंग कंट्रोल, स्पीड कंट्रोल और वाटर पंप को ऑन ऑफ कर सकते हैं। इस कूलर में तीनों साइड 40 mm के मोटे लेयर का हनीकॉम्ब पैड लगा है, इंक्लूडिंग आइस चैम्बर, जिससे ये काफ़ी अच्छी कूलिंग प्रोवाइड कराता है। जब आप इस कूलर का यूज़ नहीं कर रहे हो तो आप इसके लोअर्स को फुल्ली बंद भी कर सकते हैं ताकि अंदर डस्ट, मॉस्किटो वगैरह ना जाए। इसमें थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्शन भी दिया है ताकि कूलर काफ़ी लंबे समय से चल रहा है तो ये थोड़ी देर के लिए ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है, जिससे मोटर ख़राब होने से बचता है। ये कूलर इन्वर्टर कंपैटिबल है और इसमें वाटर लेवल इंडिकेटर और कास्टर व्हील्स मिल जाएगा। इस कूलर में आपको बार बार पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये ऑटो फिल टेक्नोलॉजी के साथ आता है। बस आपको पाइप हमेशा नल से कनेक्ट रखना होगा ताकि जितना पानी का नीड हो उतना ये ऑटोमेटिक लेता रहे। ये मॉडल 55 और 70 लीटर कैपेसिटी के साथ अवेलेबल है और दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस है वो भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। हेवेल्स इस डेजर्ट कूलर पे 1 साल की वारंटी देती है और इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो अच्छी बिल्ड क्वालिटी, अच्छी कूलिंग प्रोवाइड कराता है, नॉइज़ भी बहुत कम करता है बाकी मॉडल्स के मुकाबले, फुल्ली कोलैप्सिबल लोअर्स के साथ आता है, बट इसका भी प्राइस थोड़ा ज़्यादा है और इस कॉस्ट के अकॉर्डिंग ह्यूमिडिटी कंट्रोल फीचर भी नहीं मिलता इसमें और इसके केबल का साइज़ भी थोड़ा कम है। इसका भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर 3 पर आता है Crompton Ozone desert air cooler. इस कूलर पे सबसे इंप्रेसिव इसका डिज़ाइन, कलर और इसकी बिल्ड क्वालिटी है जो कि हेवी प्लास्टिक का बना है। इस कूलर में 190 वाट का मोटर लगा है जिसका air throw 20 से 30 फीट की दूरी तक जाता है, जो सूटेबल है 190 से 320 स्क्वायर फीट वाले लार्ज रूम या हॉल के लिए। कूलर के अपर साइड 2 नॉब मिलता है जिससे स्पीड, स्विंग और वाटर पंप को ऑन ऑफ कर सकते हैं। अच्छी क्वालिटी की हनीकॉम्ब पैड मिल जाती है इंक्लूडिंग आइस चैम्बर।
इस कूलर में सबसे बेस्ट इसका मोटर ओवरलोड प्रोटेक्शन है, जिससे मोटर की ड्यूरेबिलिटी और लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है। ये cooler inverter compatible, water level indicator, caster wheels और ऑटो वाटर फिल टेक्नोलॉजी के साथ आती है। ये मॉडल 55, 75 और 88 लीटर कैपेसिटी के साथ अवेलेबल है और सभी का डिफरेंसेस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। क्रम्पटन इस डेजर्ट कूलर पे 1 साल की वारंटी देती है और इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो कूलिंग इफेक्ट और air throw काफ़ी अच्छा है इसका, एक्सेलेंट डिज़ाइन है इसका, हाई क्वालिटी प्लास्टिक का बना है, प्राइस भी ठीक ठाक है, ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, बट लिटिल बिट नॉइजी है और केबल साइज़ भी इसका थोड़ा शॉर्ट है। बट अगर आप इसका कस्टमर फीडबैक देखो तो लोगों ने अच्छी रेटिंग दी है, जिससे पता चलता है कि ये desert cooler value for money है। और इसका भी सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर 2 पर आता है Bajaj DMH desert air cooler. इस कूलर में दो चीज़ सबसे अच्छा देखने को मिलता है। पहला इसका बिल्ड क्वालिटी, जो कि अभी तक मैंने जितने भी कूलर का रिव्यू किया उससे भी बेटर है ये। दूसरा इसका air throw, जो कि टर्बो फैन टेक्नोलॉजी के साथ आता है। मतलब अगर आपका रूम या हॉल 190 से 320 स्क्वायर फीट का भी है तो उसको भी बहुत जल्दी ये चिल्ड कर देता है। वैसे तो कंपनी क्लेम करती है कि इसका air throw 90 फीट की दूरी तक जाता है, बट टेस्ट के अकॉर्डिंग 40 फीट की दूरी तक air throw देखने को मिलता है, जो कि एनफ होता है। एक कूलर में सबसे पहले वाटर पंप में ही दिक्कत देखने को मिलता है, इसलिए बजाज अपने सभी कूलर में ड्यूरा मरीन वाटर पंप का यूज़ करता है, जो मॉइस्चर से बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है, जिससे इसका पंप लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है। 4 वे एयर डिफ्लेक्शन इसमें मिलेगा, मतलब राइट लेफ्ट वाला जो फ्लैप है वो ऑटो मूव करेगा और अप डाउन वाला जो फ्लैप है उसको मैनुअली एडजस्ट करना रहता है, जो कि हर कूलर में होता है। इसमें आपको 4 की जगह 5 कास्टर व्हील्स मिलता है, ताकि कूलर में अगर पानी भरा हुआ है तो इसके बेस पे ज़्यादा लोड ना आए। ये cooler inverter compatible, water level indicator और हनीकॉम्ब पैड के साथ आता है। इसमें 3 नॉब मिलता है, जिससे fan speed, pump on off और स्विंग कंट्रोल कर सकते हैं। ये मॉडल 65 और 90 लीटर कैपेसिटी के साथ अवेलेबल है और दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस है वो स्क्रीन पे देख सकते हैं। बजाज इस मॉडल पे 1 साल प्रोडक्ट की वारंटी और 2 साल ड्यूरा मरीन वाटर पंप की वारंटी देती है। इसकी प्रोज एंड कॉन्स देख लेते हैं तो एक्सेलेंट बिल्ड क्वालिटी मिलती है, एक्सेलेंट air throw है इसका, कूलिंग इफेक्ट भी काफ़ी अच्छा है इसका, ड्यूरा मरीन वाटर पंप मिल जाता है, बट इसका जो ल्यूवर्स है उसको फुल्ली बंद नहीं कर सकते और लिटिल बिट नॉइजी भी है। बट ये आपके लिए ज़्यादा बड़ा कॉन्स नहीं है, तो आप इसे बाय कर सकते हैं, जिसका लोवेस्ट प्राइस का लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर 1 पर आता है क्रम्पटन का Optimus desert air cooler. This is one of my favourite desert cooler, क्योंकि एक डेजर्ट कूलर के अंदर जो जो इंपॉर्टेंट फीचर और टेक्नोलॉजी होनी चाहिए वो सभी इसमें मिल जाता है। इस कूलर में 200 वाट का मोटर लगा है, जिसका air throw 30 से 35 फीट की दूरी तक जाता है, जो सूटेबल है 200 से 400 स्क्वायर फीट वाले लार्ज रूम या हॉल के लिए। इस कूलर में सबसे अच्छा इसका ह्यूमिडिटी कंट्रोल फीचर लगता है, मतलब कूलर के बैक साइड में एक नोब मिलता है। अगर गर्मी का मौसम है तो इसे हाई पे रखकर कूलर का ह्यूमिडिटी बढ़ा सकते हैं। अगर बारिश का मौसम है तो इसे लो पर रखकर इसका ह्यूमिडिटी कम कर सकते हैं, क्योंकि बारिश में ऑलरेडी ह्यूमिडिटी ज़्यादा रहता है रूम में। और अगर इसे ड्रेन मोड पे कर देते हैं तो कूलर का सारा पानी निकाल सकते हैं, which is great feature in this desert cooler. इसमें 3 नॉब मिल जाता है जिससे कूलर को ऑफ ऑन कर सकते हैं, फ़ैन स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं, स्विंग और वाटर पंप को कंट्रोल कर सकते हैं। ये cooler inverter compatible, water level indicator, ice chamber, caster wheels with lock और ऑटो वाटर फिल जैसे टेक्नोलॉजी के साथ आता है। और इसके भी लोअर्स को आप पूरी तरह बंद कर सकते हैं। इसके हनी कॉम पैड्स के ऊपर नेट कवर भी दिया है जिससे पैड जल्दी ख़राब नहीं होता और इसके अंदर डस्ट, इंसेक्ट वगैरह भी नहीं जाता। ये मॉडल 65 और 100 लीटर कैपेसिटी के साथ अवेलेबल है और दोनों का डिफरेंसेस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। क्रॉम्पटन इस मॉडल पे 1 साल की वारंटी देती है। और इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो इसका वाइड एंगल air throw काफ़ी अच्छा है, बहुत शानदार कूलिंग देखने को मिलती है, बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी है, ह्यूमिडिटी कंट्रोल फीचर भी मिल जाता है इसमें, नॉइज़ लेवल भी ज़्यादा नहीं है इसका। सो ओवरऑल ये best of best desert air cooler है, बट इसमें दो कॉन्स देखने को मिलता है। पहला ये कि अगर इसका हनी कॉम पैड को आपको क्लीन करना है तो इसके पैड को आप इजीली निकाल नहीं सकते, इसके लिए आपको सारा स्क्रू वगैरह खोलना पड़ता है और इसका भी केबल साइज़ थोड़ा शॉर्ट मिलता है। और हाँ गाइज, मैंने सभी एयर कूलर का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो एक बार सभी का प्राइस ज़रूर चेकआउट करें, क्योंकि समर सीजन से रिलेटेड अभी प्रोडक्ट पे अच्छी अच्छी सेल चल रही है। So I hope air cooler से रिलेटेड जो भी आपका डाउट था वो क्लियर हो गया होगा, बट फिर भी कोई सवाल या कन्फ्यूज़न हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर दो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और इस चैनल पे मैं हमेशा इसी तरह का डिटेल वीडियोस लाता रहता हूँ, तो ऐसे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब रखें क्योंकि फ्यूचर में हमेशा काम ही आएगी। Thanks for watching guys, have a nice day.